Okay, hello guys, welcome to another video, market analysis video. आज हम एनालिसिस करेंगे निफ्टी का, बैंक निफ्टी का और फिन निफ्टी का भी। कल फिन निफ्टी का एक्सपायरी है तो आप भूलिएगा मत। फिन निफ्टी में वैसे आपको पता है कि मुझे आज तक लॉस नहीं होता। कल इसमें मैं ट्रेड करता हूँ फिन निफ्टी में, कल एक्सपायरी है इसका, सो आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं। चलिए जानते हैं पहले निफ्टी का एनालिसिस। और जो हम ब्रोकर यूज़ कर रहे हैं वो है स्पॉन्सर का, इस वीडियो का स्पॉन्सर दोस्तों धन ब्रोकर। नो एमसी, आपको यहाँ पे कोई एमसी नहीं देना इसमें अकाउंट खुलाते हैं तो। ट्रेडिंग व्यू का प्रीमियम लेआउट मिलता है आपको, जहाँ पे आप मल्टीपल लेआउट्स प्ले कर सकते हैं। बिल्कुल ट्रेडिंग व्यू का फ्री जो है यहाँ पे आपको मिलता है। सो इसमें अकाउंट होना मस्ट है, अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, तो इसमें अकाउंट खोल सकते हैं। चलिए जानते हैं निफ्टी का एनालिसिस। सो निफ्टी का हम करेंगे, निफ्टी का एनालिसिस करेंगे तो निफ्टी ने आज अठारह हज़ार का जो लेवल है वो ब्रेक कर दिया फाइनली, ठीक है। सो यहाँ पर अगर अठारह हज़ार का लेवल इसने ब्रेक किया और एक शानदार क्लोजिंग दी है निफ्टी ने। सो हम निफ्टी में प्योर बुलिश हैं, बुलिश हैं, बुलिश हैं, मैंने बोला भी था। और गुजरात में इलेक्शन भी है, तो अगर आपको गुजरात से लिंक करना है इसको, सो गुजरात में इलेक्शन आ रहा है तो वहाँ पे अगर कुछ होता है, जो ज़्यादातर इन्वेस्टर्स मुंबई और गुजरात के होते हैं, सो वो रिजल्ट होगा मार्केट पे। सो हम उम्मीद कर रहे हैं कि मार्केट अगर कुछ बुरा ना हो तो मार्केट ऊपर ही रहेगा, ऊपर टिका रहेगा, ठीक है। उसके बाद जो होना होगा, लेकिन मार्केट तब तक ऊपर टिका रहना चाहिए, कुछ अच्छे अच्छे प्रोमिसेस होते हैं। सो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे निफ्टी एक ट्रेंड लाइन को भी फॉलो कर रहा है, बिल्कुल एक हायर हाई लगाता जा रहा है एंड प्योर बुलिश है। सो कल क्या कर सकते हैं, कल हम क्या करेंगे, कल हम रिटेस्ट का वेट करेंगे, क्योंकि एक अगर आप देखेंगे तो मार्केट गैप अप हो रहा है और सारे मूव्स दे जा रहा है, ठीक है, गैप अप हो रहा है, सारे मूव्स दे जा रहा है। सो इस बार क्या हुआ, मार्केट ने गैप अप किया है और ऊपर की तरफ सस्टेन किया, यानी कि प्योर हम बुलिश ही हैं। सो यहाँ पे जो हमारा लेवल आएगा वो है अठारह हज़ार तीन सौ का लेवल, एक अच्छा रेजिस्टेंस है। इसको थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम पे देखते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे देखेंगे तो आपको नज़र आएगा कि अठारह हज़ार एक सौ हमारा एक अगला एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, जो I think आज आराम से अचीव होना चाहिए, ठीक है। सो अगर आपको रिटेस्ट मिलता है तो आप बाइंग करेंगे, ठीक है। अगर आपको रिटेस्ट मिलता है तो आप एक्चुअली में बाइंग करेंगे अठारह हज़ार वन सौ एक सौ एक सौ के टारगेट के लिए। सो कुछ इस तरह से एक्सपेक्टेशन है मेरा, किस तरह से आएगा। और यहाँ पे हम इसका स्टॉप लॉस के साथ बाई कर सकते हैं। और अगर डाउन ट्रेंड में प्ले करना है, अगर नीचे जाना है तो थोड़ा सा रिस्की होगा, लेकिन फिर भी उसको देखेंगे। और यहाँ पे हम बाइंग साइड में यहाँ पे से बाइंग कर सकते हैं। ये एक्सपेक्टेशन है हमारा कि मार्केट बुलिश प्ले कर सकता है। और अगर डाउन साइड में दोस्तों, क्योंकि हम ट्रेडर्स हैं तो हमें दोनों साइड के लिए तैयार रहना है। सो अगर डाउन साइड जाना है तो एक तो जो ये लेवल निकल के आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे एक लेवल निकल के आ रहा है ये वाला 17,950 के आसपास अगर नीचे निकलता है तो हम प्ले करेंगे इस गैप को फिल करने के लिए, 800 के गैप को फिल करने के लिए। टारगेट्स कुछ इस प्रकार के होंगे, 830, ये नीचे की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। सो ये हो गया नीचे की तरफ, हमारा टारगेट 830 होगा और ये ब्रेक करता है तो आप पहले पंद्रह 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 मिनट का क्लोजिंग हो जाना चाहिए। सो यहाँ पे कुछ इसको, इसलिए टाइम फ्रेम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे हम एडजस्ट कर लेंगे। तो अगर 940 को ब्रेक करता है तो हम नीचे की तरफ जाएंगे, ठीक है।
यहाँ का टारगेट होगा एट थर्टी का। ये निफ्टी का है दोस्तों, निफ्टी बुलिश है, बैंक निफ्टी से ज़्यादा बुलिश है। चलिए, सो ऊपर का हमारा एट थाउजेंड वन हंड्रेड का टारगेट होगा, रिटेस्ट करता है तो, और नीचे का अगर आपको डाउन साइड जाना है तो हम इसके नीचे ब्रेक करने का वेट करेंगे, सेवनटीन थाउजेंड नाइन फोर्टी के नीचे हम ब्रेक करने का वेट करेंगे। इसे डाटा पॉजिटिव है, ठीक है, डाटा पॉजिटिव है। सो शॉर्टिंग आप अवॉइड कर सकते हैं अगर आपको सेफ रहना है तो, ठीक है, सिर्फ आप सी की तरफ ध्यान दीजिएगा। चलिए बात बात करते हैं बैंक निफ्टी की। सो बैंक निफ्टी की बात करेंगे यहाँ पे हम, और यहाँ पे क्योंकि हम धन यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे आप दोनों चार्ट एक साथ देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार से आपको दोनों मिल जाएगा। आप यहाँ पे तीन तीन चार्ट देख सकते हैं। सो लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप अकाउंट खुला सकते हैं। यहाँ पे आप निफ्टी, फिन निफ्टी ये सब आप ऐसे प्ले प्ले कर सकते हैं, ठीक है। सो अभी तो हम आपको एक ही का, मैं एक ही खोलता हूँ। सो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे है ये है निफ्टी बैंक। यहाँ पे आपको एक सिंपल एनालिसिस दिख रहा है कि बार बार मार्केट ने यहाँ पे हिट किया है resistance, one time, second time, third time. Cup with handle का एक पैटर्न भी है। सो यहाँ पे एक ब्रेकआउट का वेट करेंगे हम। अगर फ्लैट खुलता है, ब्रेकआउट देता है, क्लोजिंग करता है, क्लोजिंग इज मस्ट, क्लोजिंग करना चाहिए। एक पंद्रह पाँच मिनट कैंडल या फिर क्लीन कैंडल जिसे बोलते हैं, पंद्रह मिनट का कैंडल जहाँ पे कोई नॉइज ना हो, सो वो चाहिए यहाँ पे। नीचे की तरफ बात करेंगे तो नीचे की तरफ एक ट्रेन लाइन बन रहा है दोस्तों, आप इस ट्रेन लाइन का ब्रेक होने का वेट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर ब्रेक होता है, टू थर्टी के नीचे ब्रेक होता है तो हम नीचे की तरफ जा सकते हैं बैंक निफ्टी में। थोड़ा सा ये कमज़ोर लग रहा था। सो दोनों में अच्छी पुट राइटिंग हुई है तो डाटा तो पॉजिटिव ही है, ठीक है। अगर आपको डाटा देखना है तो आप इससे डाटा देख सकते हैं वाइपल से, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। सो यहाँ पे हम ऐसे साइन इन करेंगे और यहाँ पे हम ऐसे स्टैट्स में जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे तो एक अच्छी सी निफ्टी की बात करें तो एक निफ्टी में तो एक अच्छी सी पुट पुट राइटिंग हुई है, यानी कि लोग बुलिश हैं। यहाँ पे देखिए बड़े बड़े बार्स नज़र आ रहे हैं। सो देखते हैं क्या होता है। और आपको डाटा एनालिसिस सीखना है तो आज लास्ट डे है, आप यहाँ पे डाटा एनालिसिस सीख सकते हैं। अगर आप कॉम्बो कोर्स परचेस करते हैं तो आपको थ्री हंड्रेड वापस मिल जाएगा। आज लास्ट डे है इसलिए मैं बोल रहा हूँ। इसके बाद कल से ये कोर्स थोड़ा सा आपको महंगा मिलेगा। सो यहाँ पे आपको क्या करना है, कूपन कोड अप्लाई करना है और यहाँ पे आपको डाटा एनालिसिस सीख लेना है। बहुत काम का वीडियो है, मतलब कोर्स है, ठीक है, सिक्स मंथ्स का है, लाइव क्लासेस मिलेंगे आपको एंड बिल्कुल मतलब मज़ा आ जाएगा आपको। मतलब बोलेंगे कि हाँ क्या कॉन्फिडेंस आएगा आपको डाटा के साथ चार्ट में देखने का। चार्ट भी पॉजिटिव होगा, डाटा भी पॉजिटिव होगा, तो होल्ड करने में भी कॉन्फिडेंस आएगा, मज़ा आएगा। सो यहाँ पे हम टारगेट करेंगे अठारह इकतालीस हज़ार पाँच सौ को, और अगर गैप अप होकर इसको निकालता है तो फिर और निफ्टी बैंक निफ्टी ऊपर जा सकता है। फिर हमारा छः सौ छः सौ पचहत्तर के आसपास, सात सौ के पास आसपास हम जा सकते हैं निफ्टी बैंक में। सो ये है दोस्तों निफ्टी बैंक। बुलिश ही प्ले करेंगे, दोनों इंडाइसेस बुलिश बुलिश लग रहे हैं। बेरिश में थोड़ा सा सावधान रहेंगे, थोड़ा सा डाटा देख लेंगे कि बेरिश है कि नहीं, क्योंकि अभी तो डाटा पॉजिटिव ही है। चलिए अब बात करते हैं फिन निफ्टी की। फिन निफ्टी का एक्सपायरी है तो इसमें आप ट्रेड कर सकते हैं।
यहाँ पे मज़ा आता है क्या यहाँ पे, मतलब देखिए फिन निफ्टी सबसे ज़्यादा बुलिश था, फिन निफ्टी निफ्टी से भी ज़्यादा बुलिश और बैंक निफ्टी से भी ज़्यादा बुलिश था। तो ये दोस्तों हमारा प्यारा सा फिन निफ्टी, इसमें फिफ्टी के स्ट्राइक्स भी आ चुके हैं, पचास के स्ट्राइक्स भी आ चुके हैं, तो आप एडजस्टमेंट आराम से कर सकते हैं। चलिए इसको समझते हैं। सो, यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे इसने भी ब्रेकआउट ही किया है, यहाँ पे इसने भी ब्रेकआउट किया है और शानदार ब्रेकआउट किया है। यहाँ पे भी हम रिटेस्ट का वेट करेंगे निफ्टी की तरह, यहाँ पे भी हम रिटेस्ट का प्ले वेट करेंगे। अगर हमें बेरिश जाना है तो हम इसके नीचे जाएंगे, गैप फिल करने के नीचे जाएंगे, क्योंकि फिन निफ्टी इसमें बहुत सारे कंपनीज आती हैं। तो हम अठारह हज़ार चार सौ के नीचे फिन निफ्टी में शॉर्ट करेंगे, लॉन्ग करना है जो हम पहले से ही बुलिश है, तो हम रिटेस्ट का वेट करेंगे इस लेवल का, फिर हम एक अच्छा सा कैंडल खोजेंगे, डाटा देख लेंगे और हम बुलिश प्ले कर सकते हैं फिन निफ्टी में। सो रिटेस्ट का मस्ट है, ठीक है। अगर आपको रिस्क लेना है तो आप सीधा इस ब्रेकआउट होते ही पाँच सौ पचास का ब्रेकआउट होते ही बाई कर सकते हैं, लेकिन वो रिस्की होगा क्योंकि एक पहले से मोमेंटम है तो थोड़ा सा रिटेस्ट करना चाहिए। टारगेट होगा यहाँ पे जो अठारह हज़ार छः सौ तीस हमारा पहला टारगेट दिख रहा है। सो ये वाला होगा हमारा दोस्तों पहला टारगेट, ठीक है। और यहाँ पे आपको मजा आएगा, स्पाइक्स आते हैं ऑप्शन बाइंग के लिए, स्पाइक्स आते हैं ऑप्शन सेलिंग के लिए भी लोग इसको प्रीफर करते हैं। मैं दोनों करता हूँ, सो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर ना आप दूर रह सकते हैं, इसमें लिक्विडिटी थोड़ा लिक्विडिटी का थोड़ा सा इशू रहता है, सो इसको आप थोड़ा सा अवॉइड भी कर सकते हैं अगर आप बिल्कुल नए हैं मार्केट में, ठीक है। सो ये दोस्तों आज का ANALYSIS वीडियो। अगर हमें फिन निफ्टी में प्ले करना है तो हम रिटेस्ट का वेट करेंगे, फिर हम ऐसे बुलिश जा सकते हैं। और शॉर्ट करना है तो हम ऐसे ऐसे इसके नीचे ही शॉर्ट करेंगे, ठीक है। शॉर्ट करना मुझे प्रीफरेबल नहीं लग रहा है, मत ही कीजिएगा तो अच्छा है। सो ये था दोस्तों आज का वीडियो। अगर आपने कोर्स ज्वाइन नहीं किया तो आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने धन में अकाउंट नहीं खोला तो धन में अकाउंट खोल लीजिए, बिल्कुल फ्री है, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, कोई एएमसी चार्जेस नहीं है, आपका एक रुपये का भी नुकसान नहीं होगा अगर आप इसमें अकाउंट खोलते हैं तो। सो ये दोस्तों आज का video. Thank you for watching and see you in the next video.